असलाम वालेकुम आप सब कैसे हैं मैं अलहम्दोल्ला बिल्कुल ठीक आज मैं बचों के लिए नूडल्स बना रही हूं तो मैंने सोचा इसकी भी वीडियो बना लेती हूं आप लों के साथ शेयर कर देती हूं ऊपर प्रखे हैं मैंने रापक मसे बना पर देख से एक गाजर को मैंने ऐक कट खुआ है थे छोटे पीसस में इसके बाद मैंे पानी रखा था जो बोल एक बाइल उने के लिए उसमें नूडल्स बनाणे की रेस्पी आप लोको मेरी चैनल पे भी मिली पहले पर एक दफाव काफी टाइम पहले मैंने अप्लोड किया था लेकिन उसमें शायद मैंने केरट्स और मटर नहीं एड़ किया थे तो यहां बढ़ना मैं पैकिट में से यह निकाल रही थी जो मसाले की साशे निकलते हैं लेकिन इस बार ना वीडियो में थोड़ी मिस्टेक हो गई थी मैं खुद अकेली आजकल वीडियो शूट करती हूँ और फान के पास इतना टाइम नहीं होता तो यहां पर मैंने इंडर पर देता है कि कैमरा सही नहीं है या काम में अगर कुछ गरबर हो जाती है तो पता चल जाता है आशकल में तो जादा बेजी हो गई हूँ एक तो मैंने वीडियो बनाने का काम भी स्टार्ट कर लिया है दुबारा से और मेरे पास जो मैड आती थी काम करने के लिए वह भी म दिन में सुबा में पहुछ जल्दी उठ जाती हूँ लेकिन फिर पूरा दिन है ना मेरा जो पहले की तरह में पहले थोड़ा रिलेक्स पी लेती थी इसके बाद में काम करती थी इस तरह से मेरा चलता था ना वो खतम हो गया है और मतलब हर वक्त असा लगता है कि ये काम है निए काम है इसके बाद वो काम है तो ऐसे सारा दिन बहुत बुगाद काम करने में तो एक तरह से अच्छा भी लगता है और में हर काम करके नमझे सैटिस्फेक्शन होती है कि हाँ बिद्कूल परफेक्ट सब कुछ मेरे हाथ से किया हुआ है लेकिन इसमें बहुत ज़्छ कान लग जाती है किसी और को बुलाने का भी दिल नहीं करता क्योंकि फिर एक मन्त या डेर्र मन्त की बात है फिर अच्छानक किसी को मना करना तो फिर वह अच्छा नहीं लगता इसलिए मैंने यही सोचा कि मैं इसका वेट कर डूंगी यह खुद ही आ जाएगी अलापस